वेल्कम बैक इस पूजान यह वर्चिंग नॉवल्स फॉर नॉबल्स किस्मस कैरल अ नॉवल रिटन बाइ चार्स डिकन इस फर्स पॉब्लिश्ट इन लंडन इन चैपमेन हॉल तो इसकी इस नॉवला को फाइफ चैप्टर्स में डिवैड़ेट किया गया लेकिन चार्स डि इसमें इबीनिजिस क्रूस हैं अपने अपने अपनेख बॉबं सस्ग्रूस को ॥िए खंग लेंतर रहां व कॉजफ प्रょप्र आए रिट रहते हैं तो कुछ और अपनार स्भी स्ग्ज़्स डियोदिल अगोठ निए लिख variety फैसिलम सी अशसारा को सब्स्टी स्ग्वाइ अब ऐख फ्रेड नेफिय। नेफिते हैं यह को इनको समस्य पार्टी के लिए से इंस, समस्य इसयां यहें पस इस खुछ फोन पारुते हैं कोई नहीं कुछ रहते हैं उसके बाद येएपने घर जाते हैं और शेकशन बना रेका मार ले जो हैं उनकी डेफ हो चुक्य है 7 या साथ साल पहले उनकी बिजिस पार्टनर है और उनको गोस्ट दिखाय देता है जो गोस्त दिखाया बिड़ा तो वहाँ पर जो अफता है इस तो फंच कि मल एक कि भाट थाका वा सा पीड़ा सा और चैंस में बना हुआ है पूरी इसकी बोड़ी जो है पूरा की स्पिरिट की जो गोस की जो बोड़ी पूरी चेंज में बंदी है तो वो कहते हैं कि ना मैंने पूरी लाइफ कभी किसी की हैल्प नहीं कि हमेशे सेल्फ सर्विंग किया है मैंने कभी किसी की हैल्प नहीं मैंने कुछ डोनेशन नहीं कि है कुछ चैरिटी नहीं कि तो एज़ पनिश्मेंट मुझे यही मिला है कि मैं इधर उधर भड़कता रहूं तो मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे साथ भी यह हो तो कहते हैं कि ना आने वाली तीन रातों में तुम्हार पास तीन स्पिरिट्स कि अधर बाइब हो जाते हैं और यह जो एविनेशन स्कुरूज है यह सो जाते हैं तो जब इनकी आंग फुलती है अभी यह भी अंधर है और इनकी आँख फुलती है तो इनने एक स्पिरिट दिखा देती है जो ए सिक्षे टो अफ किसमस पास्ट तो इह जो दो गोस्ट ऑ कि आपना बचपन थे पनी स्टाट की जिस मरचंट के पास पास जाते हैं फिर इनके इनके पीचे के ऊंगेजमेंट तूट गई आपके लिए क्योंकि उनको लगता था हमेशा जो एब इनेजस कुरूज है हमेशा पैसो के पीछे पढ़े रहते हैं उनसे प्यार नहीं कहते तो उन्होंने इनसे ब्रेक अप कर लिया था वहां लेके जाते हैं तो यह सब देखे जो यह याद आता रूप रहने लगते हैं और अपन सब्सक्राणी प्रसक्रा गॉस्ष्ट सब्सक्राइब गुष्ट इसथैना सबस्सक्राइब और फ़े सच्रेच मुशना ये लोगों के गरी भी है लोगों को कितनी वह दिखाता है और फिर हिने ये बॉब करेटचेट के घर लेंङयासा है इनका जो खलक है बॉब करेटचेटके उutके घर लेके जाता है ये देखते हैं कि जो ये बॉब है य artists फ्रेंट के साथ कैसे enjoy कर रहा है किसमेंद कितना खुश है और इनका एक लड़का है टाइनी टीम और हाला कि वो एक disabled person है लेकिन फिर भी उसके कितना वो kind hearted है और उसकी kindness को देखके उसकी humility को देखके जो ये इनको बहुत बहुत अच्छा लगता है रोने लगते हैं कि देखो उसके पास ना ही कोई पैसा है और उसकी जो फिजिकल कंडिशन है वो भी अच्छी नहीं लेकिन तब भी उसकी वो इतना kind है उसकी kindness को देखके उसके बाद जो ये spirit है इनको उनके जो ने फिर फ्रेड उसकी party में लेके जाते हैं महाँ पर देखते हैं कि वो कैसे अपनी family और कैसे इतने सारे उनके दोस्त हैं और ये सब कैसे खुशी-खुशी आपस में Christmas मना रहे हैं और ये जब जाते है बीनेजर स्कूरूज ये भी महाँ पर खुशी-खुशी उनके साथ Christmas मना तो उनको बहुत अ होती है फूर स्टेप में जो स्पिरिट है दा गोस्ट और क्रिस्मस कंब वो आता है और वो अपने वह इनको किसी की कि सी बज़िसमेन इसकी डफ पर लेके जाता है और महाँ पे काफ़ी लोग खड़े हैं और जो लोग खड़े वो आपस में बिस्निस इसके बिस्निस के बारे बात करने की कैसा ये मकार सा बिस्निसमेन था इसने कभी किसी की हेल्प नहीं की हमें अपने शेयर्स लेने चाहिए हमेरे इसके पास ये पेपर्स हैं मुझे ये ले लेना ना अब इससे मुझे ये ढूंडना अब इसने कौन से पेपर कहां रखे हैं और कुछ लोग बात कर रहे हैं कि इसके ये स्टेट बेच के ये एसे बेच के हम वो पैसा अपना ले लें और कुछ लोग रिलीफ मिल रहे हैं कि भाई इसने हमें दुखी कर रहा था हमने इसे पैसे लिए हो इसने हमें दुखी कर रहा था अपने पैसो नहीं है जो इसकी डेथ पर रो सके तो वो से कहते हैं कि प्लीज मुझे इसका नाम बताओ यह ऐसा कौन सा आदमी है कि इसके लिए कोई रोने वाला नहीं है तो वो जो इक गोस्ट है इनको इसके एक चर्च यार्ड में लेकर आते हैं और उसकी ग्रेव के हैडस्टोन पर तर चांस तो अब मैं अपनी लाइफ बिल्कुल बदल दूँगा मैं पहले की तरह नहीं रहूंगा मैं अपना आपको बिल्कुल बदल दूँगा मैं मैं काइडनेस दिखाओंगा मैं पहले की तरह नहीं हूंगा पहले की तरह नहीं हूंगा पहले की तरह नहीं हूंगा पहले लेगा अपने आपको प्रूफ करने का कि यह बदल गए हैं तो यह बदल जाते हैं और अब यह काफी कांडनेस हो जाते हैं यह चैरिटी करते हैं काफी यह डोनेट करते हैं डोनेशन काफी करते हैं और जो इनके लग होता है बॉब उसकी यह काफी हेल्प करते हैं घरबर बन उसकी भी काफी हैल्प करते हैं और उसके साथ क्रिस्मस इफ क्रिस्मस वगारा सेलिब्रेट करते हैं हॉलिडेज सेलिब्रेट करते हैं तो अभी ये लोगों की काफी मदद करते हैं काफी सारी डोनेशन करते हैं काफी सारी चैरिटी करते हैं तो इसे के साथ जो फिफ्ट स्टेव है वो भी खतम हो जाती है और इसका जो एंड है वो यही है कि यह बदल जाते हैं तो यह जो किसमस केरल है यह बहुती फेमस नॉवेला है बहुती फेमस स्टोरी है नॉवेल है चार्ल्स डीकन का क्योंकि इसमें बताया कि कैसे एक आदमी जो बिल्कुल ही self-serving था, बिल्कुल किसी की कोई help नहीं करता था, hater type था, और end में आके वो कैसे सब को, अपनी family को वापिस अपनाता है, कैसे friends जो उनके आसपास के काफी, close जो उसके लोग होते है, friends होते है, family होती है, उनकी वापिस वो कैसे help करता है, उनके साथ रहने लगता है, कि पैसे ही सब कुछ नहीं होता, कि money ही सब कुछ नहीं होती, लोगों साथ enjoy करना, लोगों की help करना सब कुछ होता है, तो यही इसका end है, तो एक ओल्स नोवेला के साथ गया, फिर मिलेंगे next week, तब के लिए take care, goodbye guys, bye bye.